So welcome back everyone, कैसे हो आप लोग? होपफुली बहुत बढ़िया होंगे। मैं हूं आपका होस्ट प्रतीक। सो, हम सभी आ चुके हैं एक नए सेशन के अंदर और नए सेशन के अंदर आपको आज मैं बताने वाला हूं रोड मैप, जिसके अंदर आने वाले एक महीने के अंदर कैसे आपको सारी चीजें प्रिपेयर करनी है। तो चलिए एक बार देखते हैं फटाफट। देखिए, नए सेशन की अगर हम लोग बात करें, दैट मीन्स 2024-25 की हम लोग बात करें, सबसे बड़ी जो गलती करते हैं लोगों को यही नहीं आइडिया होती कि उनका डिटेल्ड सिलेबस क्या है। तो आपको पहला काम जो करना है वो करना है डिटेल्ड सिलेबस का एनालिसिस। आपको क्या करना है, अपना आप जाके वेबसाइट से सिलेबस को डाउनलोड करिए, उसको प्रिंट करिए और उसका एनालिसिस कर लीजिए। क्यों? क्योंकि ये नहीं होना चाहिए कि जब आप दिसंबर में पहुंच रहे हो, जब आप जनवरी में पहुंच रहे हो, जब आप फेब में अपने एग्जाम के पास पहुंच रहे हो, तब बैठ के ये चीज चेक करो कि भाई हमारा सिलेबस में ये चीज है कि नहीं है। ठीक है, तो ये चीज बिल्कुल नहीं होनी चाहिए। आपको सिंपल से जाके क्या करना है, डिटेल सिलेबस एनालिसिस करना है आपको अच्छी तरीके से। होपफुली सभी को पहला पॉइंट आपको समझ में आ गया। पांचवा पॉइंट है, उसके बाद फिर आपको करना है consistent study planning. Consistent study planning का मतलब क्या हुआ और इसको करना कैसे है, व्हाट इट इज, पहली चीज तो मैं बता देता हूं और हाउ, दोनों चीज का आंसर इसके अंदर दूंगा। सबसे पहली चीज है कि क्या होता है कंसिस्टेंस। कंसिस्टेंसी का मतलब होता है, सिंपल सी चीज है कि आप डेली आपको कोई भी चीज रिपीट करना है, वो क्या कहलाता है हमारा कंसिस्टेंसी। अगर आपने तीन दिन किया, चौथे दिन नहीं किया तो कंसिस्टेंसी ब्रेक हो गई। नौ दिन किया, दसवें दिन नहीं किया तो कंसिस्टेंसी ब्रेक हो गई। उसके बाद फिर आपने फिफ्टीन डे किया, सिक्सटीन डे नहीं किया, कंसिस्टेंसी हो गई आपकी क्या, ब्रेक। सिंपल सा यहाँ पे काम है। कंसिस्टेंसी का मतलब होपफुली समझ में आ गया होगा। अब बात आती सर हाउ, आपको स्टार्टिंग में स्टार्ट करना है कि अगर आप जो है एक घंटे की सेल्फ स्टडी कर रहे हो तो एक घंटे की ही सेल्फ स्टडी करिए, लेकिन धीरे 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 करके उसको क्या रखिए, डेली रखिए। आप जितना आप आर को दे सकते हो उतने पर्टिकुलर आर दीजिए। इट इज नॉट कंपलसरी कि यू गो फॉर दी एक बार में four hours, five hours, six hours. Start with the small steps. Small steps बहुत इंपॉर्टेंट है। Either it is thirty minutes, go for the thirty minutes, either it is fifteen minutes, go for the fifteen minutes. But simple सी यहाँ पे एक चीज क्या होनी चाहिए कि आपका सारी की सारी चीजें एक के बाद एक आपके सामने कंसिस्टेंट तरीके से होना चाहिए। बाकी मैं आपको बता दूं कि ICSE Connect ऐप के ऊपर आप सभी के लिए कंप्यूटर का जो है फुल लेंथ कोर्स आ रखा है। इसके अंदर आप सभी को अर्ली बर्ड एडवांटेज मिलेगा और डिटेल्ड फॉर्म में आपको पूरा का पूरा जो है लेक्चर मिल जाएगा और बाकी सारी सभी चीजें आपको नोट्स मिल जाएंगे। आपको ICSE Connect की जो चीट बुक है जिसके अंदर सारा आपका कंसेप्ट दिया गया वो मिल जाएगा। आपको मोर देन जो है आपके हंड्रेड प्लस प्रोग्राम्स होंगे टॉपिक वाइज, मतलब आपको एक एक प्रोग्राम के अराउंड हंड्रेड हंड्रेड टॉपिक्स आपको कराए जाएंगे, टॉपिक्स के प्रोग्राम्स आपको कराए जाएंगे। तो अगर अभी तक एनरोल नहीं किया, आप सिंपल से जाके यहाँ पे एनरोल कर सकते हो। और सिंपल सा भाई बात है कि यहाँ पे आपकी जो कोर्स की क्वालिटी रहेगी, Prateik Sir पे आप भरोसा रखो और आपकी प्रीमियम रहेगी। चलिए आगे बात करते हैं practice with the past paper. लोग गलती क्या करते हैं, जब आपका आ जाता है दिसंबर जनवरी, तब उठाते हैं क्या पास्ट पेपर। अभी आपको ऐसा नहीं करना है। अगर आपने फर्स्ट चैप्टर पढ़ा है तो फर्स्ट चैप्टर का क्या कर लीजिए, पास्ट पेपर पे चले जाइए। आपने सेकंड चैप्टर पढ़ा है, पास्ट पेपर्स में जाके देखिए कि भाई सेकंड चैप्टर्स में क्या आया है। थर्ड पे, थर्ड चैप्टर पढ़ा है, थर्ड चैप्टर में उठा के देखिए कि पास्ट पेपर्स में आपकी क्या चीजें आई हैं। तो past papers are extremely important for you. उसके बाद फिर होता है फोकस रिवीजन। अब यहाँ पे लोग करते हैं रिवीजन तो बाद का काम है, ऐसा नहीं है। If you are like going through the first chapter, 10 दिन बाद, 15 दिन बाद, 20 दिन बाद आप उसका जरूर रिवीजन करिए। एक रिवीजन आपके पास सेशंस होने जरूरी हैं, क्यों? क्योंकि जितना बेटर आप रिविजन्स करते रहोगे, जितनी बार उसको उठा के देखते रहोगे, उतना आपका जो है परफेक्ट तरीके से प्रोग्राम्स हैं, चाहे आपके चैप्टर्स हैं, प्रिपेयर होते रहेंगे। लास्ट हम लोग बात करते हैं एक्सपर्ट गाइडेंस बड़ी इंपॉर्टेंट है। आप क्या करो, आपके पास दो चीजें होती हैं, आपको एक रास्ते से दूसरे रास्ते तक अपने गोल तक पहुंचना है। आप एक्सपर्ट से पूछोगे, आपको शॉर्टेस्ट रास्ता बता देंगे, आप वहां तक पहुंच जाओगे। और अगर आप किसी, आ, किसी अपने दोस्त के साथ गए, किसी नौसिखिए के साथ गए, तो वहां पे आपका क्या हो सकता है, वो आपको ऐसे गोला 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 घुमाएगा और क्या पता वो रास्ते तक पहुंचा तो दे, आपके डेस्टिनेशन तक पहुंचा दे, लेकिन वहां पे डिले हो सकता है। तो always seek from the expert आपकी गाइडेंस। और आपको ICSE Connect के ऊपर क्या मिलते हैं, सारे के सारे आपको एक्सपर्ट टीचर्स मिल जाते हैं। अगर बात करें मेरी, दैट इज मैं आपका होस्ट Prateik Sharma, जिसके पास है एक डिकेड का एक्सपीरियंस, दैट इज आपका 10 इयर्स का एक्सपीरियंस मैं लेके बैठा हुआ हूं आप सभी के लिए, ताकि आप सब लोग बहुत बढ़िया करो अपने Board Exams के अंदर। और सिंपल सी वापस से वही चीज आ गई, आप लोग इसके ऊपर एनरोल कर सकते हैं। आपके पास ये फुल कोर्स के लिए इंक्वायरी नंबर दिया गया, इस पर बात कर लीजिए, आपको सारी डिटेल्स मिल जाएंगी। और आज के लिए इतना ही, till then take care, bye bye. आप लोग कमेंट सेक्शन के अंदर किस चीज के ऊपर वीडियो चाहते हो नीचे कमेंट में बता दीजिएगा और सेशन को लाइक कर दीजिएगा। Till then take care, bye bye everyone. Prateik Sharma signing off, bye bye everyone.